Hello everyone, welcome back to the channel. Hope you guys are doing well and good. आज मैं आप सब लोगों के साथ शेयर करूंगी Country Chicken Curry यानी कि देसी चिकन करी। ये सबके ही घर में बनता है और सब लोग ही बना सकते हैं, लेकिन मैं कैसे बनाती हूँ मेरे घर में, यही मैं आज शेयर करूँगी आप सब लोगों के साथ। देसी चिकन मुझे बहुत पसंद है, लेकिन मेरे यहाँ रेयरली मिलता है, इसीलिए जब भी मिलता है मैं कोशिश करती हूँ थोड़ा सा अच्छे से बनाने की, ताकि थोड़ा सा रेलिश करके इसे मैं खा सकती हूँ। तो आज मैं वही रेसिपी आप सब लोगों के साथ शेयर करूँगी, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे 700 ग्राम के करीब चिकन लिया है, अच्छे से धो के क्लीन किया है। अब इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, उसके साथ मैं डालूँगी थोड़ा सा और मसाला। डाल रही हूँ आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और डालूंगी हल्दी। हल्दी भी आधा चम्मच करीब ही डाल रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर मैं आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ, आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। और इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच जिंजर गार्लिक यानी कि अदरक लहसुन की पेस्ट और डाल दूँगी एक चम्मच सरसों का तेल। अब हाथ से बहुत अच्छे से मैं मिक्स करूँगी। मैं मसाला बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करती हूँ, लेकिन थोड़ा सा इसे मैं अच्छे से धीरे धीरे यानी कि स्लो कुकिंग करूँगी ताकि इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आए। तो देखिए सारे मसाले के साथ हाथ से मैंने मिक्स कर लिया है चिकन को। अब इस चिकन को मिनिमम आधे घंटे के लिए मैं ऐसे ही छोड़ूंगी। चिकन को मैरिनेट करते हुए आधा घंटा हो चुका है। अब मैंने कढ़ाई ले लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चार बड़े चम्मच के तेल, मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ यानी कि सरसों का तेल, इसी में ज़्यादा अच्छा बनता है। अब तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच ज़ीरा, दो सूखी लाल मिर्च और साथ ही में दो तेज पत्ता। अब सब कुछ बहुत अच्छे से एक बार मैं मिक्स करूँगी तेल के साथ ताकि इसमें से एक बहुत अच्छा एरोमा आए। अब इसमें डालना है प्याज। प्याज को मैंने स्लाइस में कट किया है, एक कप करीब डाला है, यानी कि मैंने मीडियम साइज़ के चार प्याज को यहाँ पे स्लाइस में कट किया है। अब इस प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है, तो गैस की फ्लेम को लो पे रख के इस प्याज को फ्राई करने देते हैं। तब तक यहाँ पे मसाला प्रिपेयर करते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ लाल और हरी मिर्ची मिला के सात से आठ ले रही हूँ मिर्ची, आप आपके स्वाद के अनुसार लीजिए। ले रही हूँ एक इंच अदरक, थोड़ा सा लहसुन ज़्यादा इस्तेमाल कर रही हूँ, यहाँ पे मैं बारह से पंद्रह लहसुन कली ले रही हूँ। और थोड़ा सा पानी डाल के इसका लीड बंद करके मैंने अच्छे से एक पेस्ट रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए प्याज काफ़ी हद तक फ्राई हो चुका है। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन करके फ्राई नहीं करना है। मैं कुकर में नहीं बना रही हूँ, देसी चिकन कढ़ाई में ही बनाऊंगी, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, तो प्याज अच्छे से कुक हो जाएगा। तो अब देखिए मैंने इसमें डाल दिया है जो अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट बनाया था, इसको अच्छे से थोड़ा सा मैं फ्राई करूंगी एक से डेढ़ मिनट के लिए, ताकि रॉ स्मेल यानी कि कच्चा स्मेल बिल्कुल भी ना आए।
मैं आज कढ़ाई में बना रही हूँ, आप चाहते हैं तो प्रेशर कुकर में भी डायरेक्ट इसे बना सकते हैं। अब देखिए सब कुछ बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें हमें डालना है जो chicken हमने मैरिनेट करके रखा था इसको। बाद में भी मसाला डाल सकते हैं, लेकिन मैं मैरिनेशन में ही मसाला ऐड करना पसंद करती हूँ। अब इसमें मैंने डाल दिया है दो मीडियम साइज़ के टोमेटो को कट करके। अब अच्छे से इसे मैं मिक्स करूँगी। जैसे मैंने बताया ये स्लो कुकिंग होगा, इसलिए टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, तो इसीलिए मैंने टोमेटो या प्याज किसी का भी पेस्ट का इस्तेमाल नहीं किया है। तो अब इस chicken को हम धीरे धीरे पकाएंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी हाई पे नहीं रखना है। इस टाइम गैस की फ्लेम को लो पे रख के मैं कवर कर दूंगी कढ़ाई को और कम से कम 10 मिनट के लिए इसे कुक करूंगी। 8 से 10 मिनट बाद मैं लीड ओपन कर रही हूँ। देखिए chicken से पानी रिलीज़ होना शुरू हो गया है और इसी में धीरे धीरे chicken कुक होगा तो टेस्ट भी अच्छा आएगा। सबका ही कुकिंग प्रोसेस थोड़ा सा अलग होता है, तो आप लोग घर पे कैसे बनाते हैं देसी chicken कमेंट बॉक्स पे मेरे साथ वो भी आप लोग शेयर कर सकते हैं। तो देखिए सब कुछ एक बार मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी दो लहसुन। ये ऑप्शनल है लेकिन बहुत अच्छा लगता है देसी chicken में, तो मैं एकदम दो खड़े लहसुन को इसमें डाल रही हूँ। अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब फिर से कवर कर रही हूँ और इस chicken को कुक करूँगी फिर से थोड़ी देर के लिए। बीच बीच में चलाते हुए हम लोग को इस चिकन करी को पकाना है। तो अब देखिए धीरे धीरे पानी रिलीज़ अच्छे से हो रहा है और chicken का कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। आप चाहते हो तो तेल मसाले का इस्तेमाल कम करके भी इस चिकन करी को बना सकते हैं, लेकिन जैसे बताया कि ये बहुत कम मिलता है मेरे यहाँ पे, इसीलिए मैंने थोड़ा सा अच्छे से ही बनाने की आज कोशिश की है। तो देखिए सब कुछ फिर से एक बार मैंने मिक्स कर दिया है। यहाँ पे chicken को पकाते हुए ऑलमोस्ट 15 से 20 मिनट हो चुका है। तो इस टाइम मैं इसमें डालूंगी कुछ आलू के पीसेस को। आलू को हल्का सा मैंने पील अप कर लिया है। मैं यहाँ आलू को अलग से फ्राई करके नहीं डाल रही हूँ क्योंकि स्लो कुकिंग में ग्रेवी के साथ मसाले के साथ धीरे धीरे आलू कुक होगा तो ऑटोमेटिकली आलू में टेस्ट अच्छा ही आएगा। आप चाहते हैं तो आलू को फ्राई करके भी डाल सकते हैं। आज के इस चिकन करी में मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि हरी मिर्ची के साथ मैंने कुछ लाल मिर्ची भी ऐड किया था। आप चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब फिर से कवर करके इसे कुक होने देते हैं और तब तक मैं यहाँ पे पीसूंगी इलायची और दालचीनी को। आप गरम मसाला पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कभी ऐसे इलायची और दालचीनी को पीस के डाल के देखिए, बहुत अच्छा फ्रेश एक एरोमा आता है जो इस देसी चिकन करी की टेस्ट और फ्लेवर को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। तो देखिए अच्छे से इसे पीस लिया है और इस साइड chicken ऑलमोस्ट 70% कुक हो चुका है।
चिकन से जो पानी रिलीज़ हुआ था वो ऑलमोस्ट एब्जॉर्ब हो गया है और चिकन ड्राई होना शुरू हो गया है, लेकिन चिकन अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुआ है अभी तक, इसलिए इसमें हम थोड़ा सा गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। कुकिंग में गर्म पानी डालने से बीच में कुकिंग प्रोसेस स्टॉप नहीं होता है और खाने का टेस्ट भी अच्छा बनता है। इसलिए मैं इसमें डेढ़ कप करीब गर्म पानी डालूंगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा ग्रेवी भी रखना है। आपको अगर एकदम ड्राई बनाना है आप थोड़ा सा कम पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे। तो पानी मैंने डाल दिया है। अब इसमें डालना है हमें नमक, क्योंकि शुरू में ही हम लोगों ने मैरिनेशन में डाला था, उसके बाद नहीं ऐड किया है। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग इस टाइम मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पे टेस्ट करके सॉल्ट यानी कि नमक को डाल सकते हैं। तो अब फिर से कवर करके कुक करूँगी तब तक जब तक चिकन अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। पानी डालने के बाद यहाँ पे मैंने 8 से 10 मिनट के लिए और इस चिकन करी को पकाया है। तो यहाँ पे एकदम बन गया है आज के चिकन करी। आप देख सकते हैं एक बहुत अच्छा कलर भी आया है और इस टाइम चिकन और आलू दोनों ही अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब मैं इसमें डालूंगी जो इलायची और दालचीनी का पाउडर मैंने बनाया था, इसको आप इस टाइम गरम मसाला पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एक बार ऐसे ट्राई करके ज़रूर देखिए। उम्मीद करूँगी आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो गैस की फ्लेम को भी इसी टाइम मैं बंद कर रही हूँ क्योंकि चिकन करी एकदम बन चुका है। लेकिन सारे फ्लेवर को और थोड़ा सा इन्हेंस करने के लिए मैं इसे कवर करके थोड़ी देर स्टैंडिंग टाइम में रख के उसके बाद सर्व करूँगी। गर्मा गर्म steamed rice, roti, paratha किसी के साथ भी आप इस देसी चिकन करी को पेयर अप कर सकते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली ये steamed rice के साथ ही खाना बहुत पसंद है। तो आज की ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी ज़रूर शेयर करने की कोशिश कीजिए। और अगर चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ ज़रूर बने रहिए कुछ अच्छे अच्छे रेसिपीज़ के लिए। तो आज इतना ही, फिर मिलूंगी नए वीडियो के साथ।